नमस्कार दर्शकों, jyotish tantra में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं जो दिसंबर के महीने में गर्भधारण के उत्तम दिन हैं, उनके विषय में हम बात करने वाले हैं। दर्शकों, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, एक दिसंबर को एक दिसंबर को अमावस्या पड़ रही है। ठीक है, जो ये डार्क सर्कल है ये अमावस्या को रिप्रेजेंट करता है और जो ये ब्राइट वाला सर्कल है ये पूर्णिमा को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है दर्शकों, जो ये रेड कलर है, जो लाल रंग से जो मैंने नंबर लिखे हैं, जो डेट लिखी है, ये हैं कि जो गर्भधारण के लिए उपयुक्त नहीं है, और जो ब्लैक कलर में है वो भी गर्भधारण के लिए उपयुक्त नहीं है। सबसे पहले बात करते हैं एक दिसंबर की। एक दिसंबर को अमावस्या है, उसके बाद प्रतिपदा है, तो ये दो दिन गर्भधारण के लिए उपयुक्त नहीं है। बात करें तीन दिसंबर की, तो तीन दिसंबर को आप देखेंगे कि यहाँ पे आप नोट कर लो, ये गंडमूल है, इस दिन गंडमूल नक्षत्र है, तो ये भी उत्तम नहीं है गर्भधारण के लिए। उसके बाद बात करते हैं हम चार दिसंबर की। चार दिसंबर को जो है तृतीय तिथि है शुक्ल पक्ष की, क्योंकि अमावस्या के बाद में, इस अमावस्या के बाद में शुक्ल पक्ष शुरू हो गया है, तो ये तृतीय तिथि है, उत्तम है, आप ट्राई कर सकते हैं। पाँच दिसंबर भी उत्तम है, आप ट्राई कर सकते हैं। थोड़ा सा चंद्रमा कमजोर है, लेकिन आप ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं हम नौ दिसंबर की। नौ दिसंबर को अष्टमी तिथि है, तो आप ट्राई नहीं कर सकते। अष्टमी को मैंने मना किया हुआ कि गर्भधारण नहीं करते हैं। ठीक है, उसके बाद एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी और पूर्णिमा, ये भी आपकी जो डेट है ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, ये आपकी कट जाएंगी। उसके बाद प्रतिपदा है, प्रतिपदा को भी गर्भधारण नहीं होता है। ठीक है, अभी हमारे पास में पीछे बची हुई हैं छह तारीख, सात, आठ, ये बची हुई हैं, इन्हें हम बाद में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे दस तारीख बच गई है, दस दिसंबर बच गया है, तो इसे भी हम बाद में डिस्कस करेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं सत्रह दिसंबर। सत्रह दिसंबर को आप देखोगे द्वितीय तिथि है और वो भी कृष्ण पक्ष की, क्योंकि यहाँ पे जो है पूर्णिमा है। पूर्णिमा का मतलब है कि चंद्रमा यहाँ पे पूर्ण हो गया है, उसकी पूरी रश्मियां हैं, उसके बाद घटनी शुरू हो जाती हैं, तो ये दूसरा दिन है। तो इसमें जो है चंद्रमा बलवान है, अच्छी तिथि है, आप ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं अट्ठारह दिसंबर की। अट्ठारह दिसंबर को आप यहाँ पे देख सकते हैं गंडमूल नक्षत्र है, तो आप इसमें ट्राई नहीं कर सकते। उन्नीस का भी गंडमूल नक्षत्र है और बीस का भी। ठीक है, अट्ठारह, उन्नीस, बीस को आप ट्राई नहीं कर सकते।
उसके बाद अगर हम बात करें तो 21 दिसंबर की, 21 दिसंबर को षष्ठी तिथि है, उत्तम है, कोई दिक्कत नहीं है। 22 दिसंबर को सप्तमी तिथि है, चंद्रमा हल्का सा कमजोर पड़ा है तो आप उपाय के साथ में इसे ट्राई कर सकते हैं इस दिन में, ठीक है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। 23 दिसंबर की बात करूं तो ये है अष्टमी, अष्टमी को आप ट्राई नहीं कर सकते। 24 है, चौबीस दिसंबर, 24 दिसंबर के लिए हम जो है बाद में बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने आप देखोगे दो कलर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ग्रीन और येलो, ठीक है। 25 दिसंबर का भी हम जो है बाद में आ, बात करेंगे। 26 को है एकादशी, 27 को द्वादशी, 28 को त्रयोदशी, चौदशी चतुर्दशी है 29 की, उसके बाद अमावस्या है, उसके बाद प्रतिपदा है। तो ये 26, 27, 28, 29, 30, 31 ये हमारी छूट जाएंगी, इन्हें हमें अवॉइड करना है, ठीक है। तो हमारे पास में जो आप देखेंगे मेन मेन जो डेट आई है पहले उन्हें डिस्कस कर लेते हैं। 4 दिसंबर, 5 दिसंबर, उसके बाद आई है डायरेक्ट 17 दिसंबर, 17 दिसंबर और 21 दिसंबर, 22 दिसंबर, ठीक है, ये हैं। अगर हम बात करें ये जो मैंने यहाँ पे 5 कलर लिए हैं, इसमें आप देखोगे 6 कलर हैं, तो 5 कलर हैं, 5 कलर का ये मैंने रिप्रेजेंट करा है पंचकों के लिए, ठीक है। तो पंचकों में गर्भधारण नहीं करना है, अवॉइड करो, नहीं करें, ठीक है। एक नक्षत्र आता है, एक दो नक्षत्र आते हैं जिसमें आप गर्भधारण कर सकते हैं, तो लगभग 3 नक्षत्र ऐसे हैं पंचकों में जिनमें गर्भधारण नहीं होता है। तो मैं ये कहता हूं कि अवॉइड ही करो, ठीक है, क्योंकि पंचक जो हैं ये शुभ नहीं माने गए हैं। पंचक क्या होते हैं, कौन कौन से इसमें नक्षत्र आते हैं, वो मैं वीडियो पहले ही डाल चुका हूं, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। तो 6, 7, 8 भी आपको काट देना है। उसके बाद 10 की बात करते हैं तो 10 पे भी पंचक हैं। पंचक मैंने अलग से भी जो है यहाँ पे आप देखोगे 6, 7, 8, 9, 10, 11, ठीक है, लगातार हैं, 6, 7, 8, 9, 10, 11 पंचक हैं, ठीक है। तो 11 तक जो है पंचक हैं, तो ये यहाँ पे डेट कट जाएंगी। उसके बाद जो है द्वादशी त्रयोदशी हैं, तो ये भी जो है डेट आपको अवॉइड करनी पड़ेगी। 17 आ गई। अच्छा, बात करते हैं 24 की। 24 की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पे तिथि देख लो, तिथि है कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि है, ठीक है। चंद्रमा कमजोर पड़ा है, डेफिनेटली कमजोर पड़ा है यहाँ पे, तो इस दिन जो है आप ट्राई करोगे उपायों के साथ, ठीक है। 25 का भी सेम है, 25 दिसंबर को दशमी तिथि है, तिथि उत्तम है, लेकिन चंद्र में चंद्रमा जो है थोड़े से कमजोर पड़े हैं, तो यहाँ पे आप ट्राई कर सकते हो उपायों के साथ में। बाकी आपके पास में कोई भी डेट नहीं है। तो आप अगर हम कैलकुलेट करें कि हमारे पास में कितनी डेट है, अगर हम बात करें कि गर्भधारण के लिए दिसंबर में कौन सी अच्छी डेट है, तो हमारे पास में आप देखोगे पांच जो हैं डेट बिल्कुल एक्यूरेट आई हैं, बिल्कुल शुभ आई हैं, चार, पाँच, सत्रह, इक्कीस, बाईस दिसंबर। तो ये गर्भधारण के लिए अति शुभ आप कह सकते हो, अति शुभ। अगर मैं चौबीस और पच्चीस दिसंबर की बात करूं, जैसा कि हमने यहाँ पे डिस्कस करा था, चौबीस और पच्चीस, चौबीस ईयरी, तो आप यहाँ पे उपायों के साथ में आप जो है ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे जो है उपाय होते हैं, ठीक है। उपाय कैसे होते हैं? उपाय जो होते हैं तिथि के अकॉर्डिंग होते हैं और नक्षत्र के अकॉर्डिंग होते हैं, ठीक है। कि किस नक्षत्र में चंद्रमा उस समय पे गोचर कर रहा है, क्या तिथि है और क्या वार है, ठीक है। इन सब के अकॉर्डिंग जो है उपाय निकलते हैं। अगर मैं बात करूं फेस्टिवल की, कि जो हमारे धार्मिक त्यौहार हैं, तो ऐसा कोई त्यौहार नहीं है कि जो किसी हमारी इस डेट को ख़राब कर रहा हो। जो हमारी ये डेट निकली है, जो सात डेट निकली है, इनमें कोई भी त्यौहार हमारा नहीं पड़ रहा है, ये ऑलरेडी कट कट चुकी हैं, ठीक है। आप यहाँ पे देखोगे <clears throat> अमावस्या है, एकादशी है, ये गर्भधारण के लिए उपयुक्त नहीं है। पूर्णिमा है, संकष्टी चतुर्थी है, ये भी कट चुकी है, एकादशी को नहीं करते हैं। प्रदोष व्रत जो है वो उसी दिन पड़ता है, जैसे त्रयोदशी होगी तो मासिक शिवरात्रि है, ये भी आप अवॉइड करें। अमावस्या, तो कोई भी ऐसा त्यौहार नहीं है कि जो हमारी इन तिथियों को, इन डेट को ख़राब कर रहा हो, ठीक है। तो अगर आपका कोई डाउट है तो आप जो है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। जय माता दी।